दूसरी चीज है वंदनवार। वंदनवार के बारे में लगभग हम सब जानते होंगे। किसी भी मंगल कार्य के पहले या उत्सव के पहले, खासतौर से दीपावली के समय में, और घर में कोई शादी है, कोई त्योहार है, कोई शुभ कार्य हो रहा है, तो मुख्य द्वार पर वंदनवार लगाया जाता है। ऐसे तो तमाम तरह के वंदनवार प्रयोग किए जाते हैं, बहुत अलग-अलग तरह के वंदनवार मेन डोर पे लगाए जाते हैं, लेकिन आम के पत्तों का वंदनवार सबसे अच्छा माना जाता है। आम के पत्तों का वंदनवार घर के मेन डोर पर लगाना सबसे ज़्यादा शुभ होता है, सबसे ज़्यादा अच्छा होता है। इसे वैसे भी लगा सकते हैं आप, जिस दिन चाहें स्नान आदि करके घर के मुख्य द्वार को साफ करके घर पे वंदनवार लगा दीजिए। लेकिन अगर आप मंगलवार के दिन वंदनवार लगाएं तो मंगलवार को वंदनवार लगाना सर्वोत्तम होता है, सबसे ज्यादा अच्छा होता है। आम के पत्तों में सुख को आकर्षित करने की क्षमता होती है। आम की जो खुशबू है या उसके जो पत्ते हैं, ऐसा माना जाता है कि उनसे सुख जिंदगी में आता है, सुख उनसे अट्रैक्ट होता है। इसके पत्तों की विशेष सुगंध से मन की चिंता दूर होती है, इसलिए इसके पत्तों से बना हुआ वंदनवार घर के मुख्य द्वार पर लगाते हैं। आम के पत्तों का वंदनवार घर के मेन डोर पर आमतौर पर लगाया जाता है। अब जानते हैं स्वस्तिक के बारे में। चार भुजाओं से बनी हुई विशेष तरह की एक आकृति है, उसे कहते हैं स्वस्तिक। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, कभी अलग से भी स्वस्तिक पर चर्चा करेंगे, लेकिन आप ये जाने रहिए कि स्वस्तिक एक बहुत महत्वपूर्ण आकृति है और आम तौर पर किसी जगह की ऊर्जा को बढ़ाने के लिए, घटाने के लिए या संतुलित करने के लिए स्वस्तिक का प्रयोग किया जाता है। इसका गलत प्रयोग आपको मुश्किल में डाल सकता है। स्वस्तिक अगर आप सही तरीके से इस्तेमाल करना नहीं जानते और गलत तरीके से स्वस्तिक का इस्तेमाल करते हैं तो स्वस्तिक का गलत प्रयोग आपको काफी मुश्किल में डाल सकता है। और स्वस्तिक का सही प्रयोग आपको जीवन की तमाम समस्याओं से निकाल सकता है। स्वस्तिक का सही प्रयोग करके आप जीवन की तमाम समस्याओं से निकल सकते हैं।
दो रंग के स्वस्तिक ज्यादा प्रभावशाली होते हैं। एक होता है लाल रंग का स्वस्तिक, जिसको आमतौर पे हम घरों में बनाते हैं या शुभ कार्य के दौरान इस्तेमाल करते हैं, ये बहुत ताकतवर होता है। और दूसरा स्वस्तिक होता है नीले रंग का, ये भी बहुत ज़्यादा प्रभावशाली माना जाता है। घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ लाल रंग का स्वस्तिक लगा दें अगर आप, या अपने हाथ से बना दें, तो घर के वास्तु दोष और दिशा दोष दूर हो जाते हैं। मान लिया कि ये मेन डोर है तो एक राइट में एक लेफ्ट में दोनों तरफ स्वस्तिक लगा दें तो घर का वास्तु दोष और दिशा दोष दूर हो जाएगा। मुख्य द्वार के ऊपर बीचों बीच में भी नीले रंग का स्वस्तिक आप लगा सकते हैं, इससे घर के लोगों का स्वास्थ्य काफी अच्छा बना रहता है। अब जानते हैं घोड़े की नाल के बारे में, जिसको हॉर्स शू भी कहा जाता है। और बहुत सारे लोगों के दरवाजे पे आपने देखा होगा कि घोड़े की नाल लगी रहती है। इस चीज का सीधा संबंध होता है शनि के साथ, और आम तौर पर घोड़े की नाल का प्रयोग करने से शनि संबंधी घर की समस्याएं जो हैं उसमें सुधार हो जाता है। शनि संबंधी घर की समस्याओं को दूर करने के लिए घर के मेन डोर पर घोड़े की नाल का इस्तेमाल किया जाता है। उसी घोड़े की नाल का प्रयोग करते हैं जो घोड़े के पैर में पहले से लगी होती है, जो थोड़ी घिसी होती है, ऐसी नाल का इस्तेमाल करना ज्यादा बेहतर होता है। एकदम नई बिना इस्तेमाल की हुई नाल कोई प्रभाव पैदा नहीं करती, ऐसी नाल को घर के दरवाजे पर नहीं लगाते। कैसे लगाएंगे इसको? शुक्रवार को घोड़े की नाल ले आइए जो थोड़ी घिसी हुई हो, थोड़ी पुरानी हो, उसे सरसों के तेल में रात भर डुबा करके रखिए। शनिवार को नाल को निकाल के पानी से धो लीजिए, कपड़े से पोंछ लीजिए और घर के मुख्य द्वार पर ऊपर की तरफ यू की आकृति में इसको लगा दीजिए। ऐसा करने से घर के सभी लोगों का शनि ठीक रहेगा और घर का जो कलह कलेश है वो दूर होगा। खास तौर से अगर घर के मुखिया की साढ़े साती चल रही हो या घर के मुखिया की अगर ढैया चल रही हो, ऐसे में अगर घोड़े की नाल घर के मेन डोर पर ऊपर की तरफ बीचों बीच में लगाई जाए तो शनि संबंधी तमाम बाधाएं निश्चित रूप से दूर हो जाती हैं।
बहुत सारे लोगों को आपने देखा होगा कि घर के मेन डोर पर गणेश जी का चित्र लगाते हैं या गणेश जी की मूर्ति लगाते हैं। इसका मतलब क्या है? घर में खुशहाली लाने के लिए और शुभता लाने के लिए लोग मुख्य द्वार पर गणेश जी का चित्र लगाते हैं या मुख्य द्वार पर गणेश जी की मूर्ति लगाते हैं। लेकिन गणेश जी का चित्र बिना नियम और बिना जानकारी के न लगाएं, वरना इससे मुश्किलें पैदा हो सकती हैं। गणेश जी की पीठ की तरफ दरिद्रता होती है और पेट की तरफ संपन्नता होती है, ऐसा कहा जाता है। इसलिए जब भी मुख्य द्वार पर गणेश जी लगाएं, उन्हें अंदर की तरफ लगाएं ताकि उनकी पीठ जो है वो बाहर की तरफ हो जाए और जो पेट है वो अंदर की तरफ हो जाए। अगर आप बाहर की तरफ गणेश जी लगाएंगे तो उनकी पीठ घर की तरफ होगी और पेट बाहर की तरफ हो जाएगा। ऐसा करने से धन का अभाव होगा और दरिद्रता निश्चित रूप से बढ़ेगी। अगर आप अंदर की तरफ गणेश जी लगाते हैं तो इससे बाधाओं का नाश होता है और हर कार्य में सफलता की प्राप्ति होती है। और अगर आपको गणेश जी लगाना है तो घर के बाहर की तरफ गणेश जी ना लगाएं, वरना आपके जीवन में पैसे को लेके, फाइनेंशियल चीज़ों को लेकर के मुश्किलें परेशान करेंगी। इसलिए बेहतर होगा कि अंदर की तरफ पीले रंग के गणेश जी का चित्र या पीले रंग के गणेश जी की मूर्ति अगर आप लगाएं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो घर का मुख्य द्वार बहुत इंपॉर्टेंट है और अगर आप इस पर खास तरह की चीजें लगाते हैं तो जीवन में सुख, शांति और समृद्धि बहुत आसानी से आ जाती है।